हलो फ्रेंड्स वेलकम टु मार्च मिष्टी मोर आज हम आपके लिए एक न्यूव वीडियो लाए है होजखास वोट का वीडियो जी हाँ साउथ देली में है होजखास बहुत ही पॉपुलर प्लेस वहीं पे है होजखास फोर्ट तो वीडियो को देखिएगा प्लीज लाइक किजिएगा कॉमेंट किजिएगा शेयर किजिएगा अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब आँ चैनल तो देखते रहे है होजखास फोर्ट का वीडियो तो यह होजखास फोर्ट का गेट जहां पे हम आखों को सुकून देने वाला एक वीव या फिर जो भी आप बोलोगे फोर्ट वगरा यह सब उसके निशानी अभी बैची हुए है वो नजर आता है बहुत ही अच्छा लगता है तो आपको पूरा घूम के दिखाएंगे और अभी तक अगर आपको नहीं पता है होजखास अब बारे में तो प्लीज में बोलेंगा एक बार भूम के आए जरूरूर रूटो यह होजखास फोर्ट इसमें फोर्ट है अथ मोस्क है मदरासा है और बहुत कुछ है और में जो चीज है जो इसको अच्छा दिखाते है दैट इस अ बिग लेक जो कि होजखास प्रूट च लेक बोला जाता है या मतलब होजकास में जो डियार पार्ट बोला जाता है या होजकास पार्ट बोला जाता है उसके अंदर है यह लेक यह लेक के बगल में है यह होजकास फोर्ट दोनों का एंट्रेंस अलग-अलग है तो अगर आप होजकास फोर्ट में जाना चाते हो तो टिकेट लेके एंट्री करना पड़ेगा ये देखिए होजखास फोर्ड का मतलब उसके बारे में लिखा गया है ये अलाब दिन खिल जी ने बनाना शुरू किया था उसके टाइम से उसी टाइम पर बनाया गया था ये मेंली बनाया गया था होजखास ये मतलब है होजख का मतलब होता है वाटर टैंक लेक और खास का मतलब होता है रोयल ये दिखिए होजखास का मैप भी दिख रहा है तो ये है रोयल टैंक होजखास का मतलब होता है रोयल टैंक तो ये एक्चली सीरी फोर्ट में जो लोग रहते थे वहां के लोगों के लिए water supply करने के लिए ये बनाया गया था में ली तो यह है अब देख सकते हैं यहां के जो भी आता है लेक का and that is wonderful आप गर्मी के टाइम पर थोड़ा शाम के टाइम पर जा सकते हो या थंडी के टाइम पर आप कभी भी जा सकते हो लेकिन थंडी के टाइम पर थोड़ा सा फॉग होगा तो ज्यादा भी दिखता नहीं है तो बेस्ट है कि आप मार्च से लेके अच्छा लगेगा थोड़ा गर्मी जहल सकते हो तो दिन के टाइम पर कभी भी जा सकते हो बाइब बाइब देखने की यहां से अच्छा लगता है फोटोस लेते हैं वीडियो बनाते हैं बगेरा बगेरा तो चलिए हम आपको में जो होजका स्पोट है या फिरोस सा कोटला तो आपने सुना ही होगा फिरोस सा उनका टॉम भी इधर है उनका मगबरा भी है वो भी आपको दिखाएंगे मदरासा है दो तिन फ्लोर में बने हुए है वो भी आपको दिखाएंगे तो ये है फिरोस सा का मगबरा या फिरोस शा का टॉम ये अभी बंध है दर्वाजा बंध कर दिया गया है पहले किसी जमाने में मतलब कोरोना से पहले हम गये थे तो तब ये खुला था I don't know कि कब से ये बंध कर दिया है दर्वाजा बट फिर भी आप बाहर से देख सकते हो और बाकी आपे सब कुछ इंफर्मिशन दिया गया है आप जान सकते हो इसके बारे में बाकी हम मद्रासा का मतलब मद्रासा की तरफ जा रहे हैं वहाँ पे आप देखिएगा जहाँ आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक कीजिएगा कॉमेंट कीजिएगा शेर कीजिएगा जितना हो मद्रासा का पश्चमी भाग तो हम यहां से एंट्री करेंगे अब देखेंगे उस टाइम पे जो तूगलकी या सुल्तनत जो सब्वेता थी उन्हेंने किस तरह से यह फोट या फिर जो यह बिल्डिंग है जो उन्हें बनाया था पत्थोरों से बहुत सारा काम भी किया हु एक लाइम में पीलर्स है बने हुए हैं एंड वहां से एक लेक का अजीब सा मतलब बहुत ही अच्छा सा भी आता है एंड मितलब अभी तो क्राउडेट हो गया है जगा लेकिन मैं सोच रहा हूँ तब की जमाने में यह कैसा दिखता होगा तो मतलब सोचके लॉंटे आपको दिखा रहे हैं इसका उपर के फ्लोर से हम आपको दिखा रहे है कि कैसा क्या दिख रहा है कैसा क्या है फोर्ट कैसे बने हुए है और देखिए श्रीरिया नीचे जाड़ी है तो हम भी जाएंगे अभी थोड़ी दिर बाद वहाँ पर देखेंगे थोड़ा सा क्योंकि मैं श्राम के टाइन पर गया था थोड़ा अंदर थोड़ा सा अंधिरा हो गया था तो भी आपको दिखाएंगे और यह देखिए जो फोर्ट का जो अलग सा जो अच्छा सा एक व्यू आता है और वही है यह यह व्यू आपको र आपको बाल सा प्रफ देखेंगे जो फिर देख़्ेह था था थोड़ा सा एक्ध से थमुडह था तो छोड़ा सा छोड़ा सा आपको ने भी लग रहा था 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 ऑंदब बहुति ऍच्छा सा अ लग्य था अनि. आम बहुत पराइन का परता मजाथे मैं को बदावति प्श तो ये beach-beach में आप देख रहे होग लेक का view में आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि यह lake-alag view आ रहा है बहुत बीग lake है और अब डियार पार्क का video भी आपको बाद में किसी दिन डियार पार्क का full tour करके एक दिल में पॉसिबल नहीं था और मैं आपको बता दूँ यहां पर बहुत सारी फिल्मों की शूटिंग हो चुके है बहुत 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 पॉपुलर फिल्मों की जैसे की पुराने में हम है राही प्यार के आमिर खान जुई चौला की उसके बाद रॉक स्टार रनबीर कपूर की फिर तमाशा रनबीर कपूर दिपिका पाड़ुकॉन की फिर हाली में लव आजकल पार्टू जो सरा अलिखान और कर्तिकरियन के शूट किया है तो ऐसी बहुत सब्सक्राइब मूवी की शूटिंग हो चुकी है क्या पता कि इस दिन आप होज़का स्वोड भूमने जाओं वह पर शूटिंग कर तुए आपको कोई अशूपस्टर देख जाए तो एक बार जरूर भूम के आई है दिली में रहते है या दिली के आसपास रहते है दिली में जो भूमने आते है वो सब लेकिन आपके पस टाइम है तो प्लीज एक बार जरूर देखके आई है तो अब आप देख रहे हैं हम नीचे के फ्लोर पे आये हैं जैसे कि मैं आपको बताया रहा है अंधेरा था अपने देखा पूहत सारे गेट्स बंद है पहले किसी ज़माने में फूले थे सेकुरिटी के बज़े से सेकुरिटी के लब मत्यने जो रख्तु है ये सब बंद कर देया गया है गेट्स और ये देखिये लब नीचे के तरफ अंधेरा है तो मैं थे सोड़ा लाइक उसमें चमकाद अगरर की हावास भी आ रही थी तोड़ा सड़ा डर्वी लग रहा था क् कि जादा लोग थे नहीं तो बंद होने वाला था शाम के टाइम पर साड़े छे साथ बजी तक बंद हो जाता है ये और ये जैसे मैंने आपको बताया था कि मद्रासा है और ये चोड़े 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 देख रहे है तो यहां पर स्टूडेंट्स टीचर लोग ये सब रहते थे उस जमाने में तो उनके लएक लग अब लेते थे तो उनको एक अच्छा सा भीऊ भी मिलता था और पढ़ाई भी अच्छी होती होगी तो अब देख सकते हैं मुझे अच्छली फोड़े बहुत पसंद है तो इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूं और दिल्ली में देखते हैं तो मदलब यह छोटी-छोटी जगह होजखा सो पॉपलर जगह है लेकिन यह सब हर को देखता नहीं है तो ऐसी जगह पर आप अराम से फैमिली यह फ्रेंस के ओ लेकर घूमने जा सकते हैं डियर पर्क और होजखा स्पोर्ट में आपको तीन से चार घंटे लग तो यह अजगा स्पोर्ट दिखाना लाइक घूमना अल्मोस्ट कंप्लीट हो गया है और बचा हुआ है मॉस्क अधर हम जाएंगे अभी तो यह कंपलेक्स जो फोर्ट का कंपलेक्स है अल्मोस्ट नो मैं आपको दिखा चपका हूँ आई होप आपको पसंद आया है तो जल एक अधर देख आए दिली वालों को भी बोलते हैं सुना है होजकरस में फोर्ट भी है मैंने कभी नहीं गया मैंने कभी नहीं देखा तो बोलूँगा एक बर ज़रूर देख क्या यह आई यह है मॉस्क तो यह अप इसको लेके मैं अब को बोला मॉस्क मद्रासा, फिरोसरा का मखबड़ा और बाकी जो यहां पर पूरा जो बिल्डिंग है जो अब देखे है लाइक बहुत सालों से बना बहुत सालों पुराना था तो धिरे-दिरे यह तूट भी बीच में तूटने लगा था तो फिर अभी आर्कियोलोजिकल डिपार्टमेंट इसको देख भाल कर द तो आई होप आपको अच्छा लगा तो जाते-जाते हम जो भी जहां से इंट्री हमने किया था उस तरफ कुछ बचा हुआ था विल्डिंग अनुआ से लेक का वियोज भी बचा हुआ था तो देखिए लाइक का भी सिक्यूर्टी वाले अंदर आ गया हैं वो देख रहे है कि कहीं अंधेरे में मतलब कहीं कोई रहना गया हो तो सबको बुला रहे हैं कि बाहर जाने का टाइम हो गया है मैंने आपको बोला 6-7 वजे तक गर्मी के टाइम पर यह खुला रहता है तो और बाकी का जो भी वीडियो मतलब जो भी फोट की है आप देख सकते हो और उसके मतलब हम इंट करेंगे ओं रहे हो तो जूडे रहे हैंने और हां वीडियो को प्लीजा वीडियो कीजीएगा कोमेंट कीजेगा शीयर कीजीगा जितना हो सक幼ें उतना शेर कीजीगा और अभी तक अगर आपने अपने श्वरचार मनी किया है तो प्लुछग्ने ट्रेश गर रहिए माच मिष्टिमोर के साथ और भी बहुत सारी वीडियोस है ट्रावलिंग ब्लॉग से आप देख सकते हैं हमारे वीडियोस में तो आई होप आपको होजकास फोर्ड का ये वीडियो पसंद आया है तो मैं बोलूगा एक बार ज़रूर जाहिए होजकास फोर्ड घूम के आए और मतलब उसके साथ साथ तीयर पर्थ भी आप जा सकते हो एक छुट्टी के दिन या फिर साटेडे संडे आप उन्यों फैमिली के साथ या फ्रेंड्स के साथ आप जाके अपना चुट्टी मना सकते हो फिकनिक डाइब कर सकते हो इतनी कर्मी में वहाँ पही देवार पार के अगला वगल में अप हूत लगिगी नहीं वीकॉस वहाँ पे एक बड़ा सा टैंक है वाटर टैंक या लेक है तो वहाँ पर प पुल आफ ऑप्षिन फर खाना पीना एन अल आप महाँ भी अपना लंज बगरा या फिर स्नेक्स बगरा खासे को तेखो कुछstyle बाब की देखों बाब करते हैं के लिए बगरा या नियुके मट आटा कहीं कोली दितना सके और अच saúde कूछ eerste सर्फ मॉड आटा क।